नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NCERT के लाइव फोन इन कार्यक्रम में। मैं हूं तन्वी खुराना और सामाजिक विज्ञान के इस कार्यक्रम में आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कक्षा 9 के सभी छात्र हमारे साथ जुड़कर हमारे साथ ये जो विषय है जिस पर हम बातचीत करने वाले हैं वो है भारत का भौतिक स्वरूप यानी कि Physical features of India. इस पर बातचीत कर सकते हैं, अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। आपको हमारे ईमेल आईडी पर अपने सवाल लिखने हैं और हमें भेजने हैं। हमारा ईमेल आईडी है dth.class9@ciet.nic.in। इस वक्त आप हमें लाइव देख रहे हैं PMeVIDYA channel नंबर 9 पर। हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं जो हमें इस विषय पर जानकारी देंगी। आइए उनसे मुलाकात करते हैं। हमारे साथ हैं मिसेस भारती मल्होत्रा। स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार।
मैम है लेक्चरार ज्योग्राफी यानी कि भूगोल की, government girls senior secondary school Bindapur New Delhi से। और आइए जो चर्चा है मैम के साथ इसकी शुरुआत करते हैं और मैम से पूछते हैं हमारा पहला प्रश्न जो कि है मैम, भारत को भौतिक भिन्नताओं का देश आखिर क्यों कहा जाता है?
देखिए, भारत एक ऐसा देश है जो आकार में बहुत विशाल है।
जी।
नॉर्मली ऐसा देखा जाता है कि ज़्यादातर देश एक ही प्रकार की स्थलाकृति में ख़त्म हो जाते हैं। आकार देशों का बहुत छोटा होता है। ज़्यादातर स्थल की आकृति तीन प्रकार की देखी जाती है, या तो पर्वत, या तो पठार, या तो मैदान। हमारे बच्चे भी जिन इलाकों में रहते होंगे तो या तो ज़मीन बिल्कुल सपाट होगी, या पहाड़ी इलाका होगा, या फिर इलाका ऐसा होगा जो थोड़ी छोटी पहाड़ियाँ होंगी मगर आसपास के इलाके से ऊंचा उठा हुआ। तो ये तीन प्रकार की स्थलाकृतियाँ साधारणतया देखने को मिलती हैं। अब पर्वत या पठार या मैदान, तीन तरह की स्थलाकृतियाँ तो हैं, लेकिन हमारे देश में ये तीनों तरह की स्थलाकृतियाँ सब जगह देखने को मिल जा रही हैं। इतनी विविधताओं वाले देश दुनिया में बहुत कम हैं। तो भारत ऐसी विविधताओं वाला देश है और विविधता ही नहीं, विविधता में एकता भी देखने को मिल रही है। पूरी एकता की लय में जुड़ा हुआ देश है हमारा। तो ऐसी एकता बहुत कम देशों में दिखाई दे रही है। एक ही देश के अंदर दुनिया के सबसे ऊंची पर्वतमाला दिखाई दे रही है, दुनिया की सबसे प्राचीनतम पठार दिखाई दे रहे हैं और सबसे उपजाऊ मैदान भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसी एकता बहुत कम देशों में है, इसलिए इसे विविधता में एकता वाला देश कहा जाता है। और भारत के इन विभिन्न भौतिक विभागों को समझना भूगोल के लिए तो बहुत ही आवश्यक है।
बिल्कुल, तो हमें गर्व है कि हम भारत जैसे देश के निवासी हैं। और मैम मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अगर हम जियोलॉजिकली बात करें, जैसे हम भूगर्भीय तौर पर बात करें, तो क्या भारत भारत के भूभागों की स्थिति कुछ अलग है बाकी देशों से?
बिल्कुल, भारत के जो हम भूभागों की बात करें तो हम तीन मुख्य भागों की बात कर सकते हैं। एक हिमालय पर्वतमाला, एक हमारा प्रायद्वीपीय पठार और तीसरा हमारे उत्तर के मैदान। हालांकि तीन चार और भूभाग हैं, लेकिन हम पहले इन तीनों की बात लेंगे। और इन तीनों का निर्माण बिल्कुल अलग-अलग प्रक्रियाओं से हुआ है। ये तीनों भूगर्भीय तौर पर बिल्कुल अलग हैं। इनका, इन्हें अगर इन्हें स्टडी किया जाए, इन्हें समझा जाए, तो इनमें सबसे प्राचीनतम भाग है हमारा प्रायद्वीपीय पठार। ये इतना पुराना है कि इसके जितने पुराने बहुत कम इलाके हैं। इसे बहुत समय तक तो बिल्कुल स्थिर इलाका समझा जाता था। हम समझते थे या हमारे भूवैज्ञानिक समझते थे कि ये बिल्कुल स्थिर इलाका है, लेकिन पिछले कुछ समय में काफ़ी भूकंप आए इस इलाके में। 1997 में, 93 में लातूर में भूकंप आया और जबलपुर का भूकंप। इन भूकंपों ने ये साबित कर दिया कि ये इलाका भी स्थिर नहीं है। इसके अलावा हमारा हिमालय पर्वत का इलाका, ये तो वैसे ही युवा और अस्थिर इलाका है। ये तो एक युवा बच्चे की तरह है, इसको ऐसा समझना चाहिए कि ये तो अभी बड़ा हो रहा है, इसकी हाइट अभी भी बढ़ रही है। तो ये एक अलग तरह का इलाका है, इसका निर्माण अभी भी जारी है। और फिर हमारा मैदानी भाग, ये एक अलग ही इलाका है, इसका निर्माण एक अलग प्रक्रिया के द्वारा हुआ है, जिसमें हमारे हिमालय पर्वत से लाई गई मिट्टी और गाद ला लाकर इकट्ठी हो रही है और एक विशाल मैदान का निर्माण हो गया है। तो ये तीनों बिल्कुल भूगर्भीय दृष्टि से अलग-अलग इलाके हैं। भारत के इन इलाकों में ज़मीन और मिट्टी और चट्टानें बिल्कुल डिफरेंट हैं, बिल्कुल अलग किस्म की चट्टानें बनी हुई हैं। हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ है अवसादी शैलों से और हमारे प्रायद्वीपीय पठार का निर्माण हुआ है आग्नेय और कायांतरित शैलों से, और इसके विपरीत उत्तरी मैदान जो है वो जलोढ़ निक्षेपों से बने हैं।
जी।
तो तीन इलाके बड़े-बड़े आकार के और तीनों अलग-अलग प्रकार के शैलों से बने हुए हैं। तो भारत के इन इलाकों को अलग-अलग तौर पर समझना हमारे लिए बहुत आवश्यक है। भूगोल के छात्रों को एक बार इसकी समझ आ जाना बहुत ज़रूरी है और अगर हम इसे समझ पाते हैं तभी हम भूगोल के आगे के सारे कॉन्सेप्ट्स को ठीक ढंग से समझ पाएंगे।
जी, तो मैम क्या आप अपनी प्रेजेंटेशन के ज़रिए हमारे दर्शकों को कुछ दिखाना चाहेंगी?
बिल्कुल।
जी।
यहाँ मैं आप देख पाएंगे, हम यहाँ भारत के भौतिक मानचित्र को देख रहे हैं और ये हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में दिखाई दे रहा है। द्विभाषीय मानचित्र है ये। इसमें इंडिया का उच्चावचन मानचित्र भी दिखाई दे रहा है और रिलीफ मैप इंग्लिश में भी दिखाई दे रहा है। इसमें आप भारत के भूभागों को देख सकते हैं। भारत को मोटे तौर पर भौगोलिक वितरण अगर भारत का देखा जाए तो छह भागों में बांटा जाता है। इसमें सबसे पहली है हिमालय की पर्वत श्रृंखला, जो भारत के उत्तरी भाग पर एक दीवार की तरह खड़ी हुई है। उसके बाद दूसरा महत्वपूर्ण क्षेत्र है हमारा उत्तरी मैदान, द नॉर्दर्न प्लेन्स।
तीसरा बड़ा विभाग है हमारा प्रायद्वीपीय पठार, द पेनिनसुलर प्लेटू। चौथा विभाग है भारतीय मरुस्थल, द इंडियन डेजर्ट। पांचवा विभाग है तटीय मैदान यानी कोस्टल प्लेन्स और पांचवा विभाग है हमारा द्वीपीय समूह। इसे दोबारा हम मैप में देखते हैं। देखिए, इस मानचित्र में सबसे पहले हिमालय पर्वतमाला को देखिए। हिमालय पर्वतमाला उत्तरी भाग पर एक चाप के आकार में पूरी तरह फैली हुई है। ये देखिए, इसे हम देख सकते हैं भारत के पूरे उत्तरी भाग पर आप इसे चाप के आकार में फैले हुए देख सकते हैं। इसके ठीक नीचे समानांतर इसके फैले हुए हैं हमारे गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान, जिसका निर्माण गंगा की सहायक नदियों के द्वारा हिमालय से लाई हुई अवसादों से ही हुआ है। इसके नीचे आप प्रायद्वीपीय पठार के एक बड़े इलाके को देख सकते हैं, जो भारत के प्रायद्वीप पर त्रिभुज के आकार में यानी ट्रायंगुलर शेप में पूरा फैला हुआ है। नीचे समुद्र के तटों पर हमारे दो तटीय मैदान हैं। एक तरफ हमारे पूर्वी भाग पर फैला हुआ पूर्वी तटीय मैदान, जो कि आकार में काफी चौड़ा है, और उसके विपरीत पश्चिमी भाग पर फैला हुआ पश्चिमी तटीय मैदान, जो आकार में संकरा है। इसके अलावा हमारा एक भारतीय मरुस्थलीय क्षेत्र है, जो आप राजस्थान के क्षेत्र में देख सकते हैं। ये देखिए, राजस्थान के राज्य के ऊपर फैला हुआ हमारा मरुस्थलीय क्षेत्र, और इसके अलावा हमारे देश के दो बड़े द्वीप समूह भी हैं। एक हमारा लक्षद्वीप समूह जो कि अरब सागर में है, और दूसरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो अरब जो बंगाल की खाड़ी में हमारा फैला हुआ है। तो ये हमारे छह भौतिक विभाग हैं जिनको हम एक एक कर कर इस पाठ में समझने की कोशिश करेंगे।
जी, तो क्या मैम जो पहला भाग है जो कि है हिमालय पर्वत श्रृंखला, क्या हम उस पर विस्तार से बातचीत कर सकते हैं?
बिल्कुल, सबसे पहले हम उसी के बारे में बात करना चाहेंगे।
जी।
उसके बारे में बात करने से पहले सबसे पहले मैं चाहूंगी कि हमारे बच्चे अपने माइंड में एक मेंटल मैप बनाएं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने मान माइंड में एक हिमालय पर्वत को इमेजिन करिए। आप में से कई बच्चे तो पर्वतीय इलाकों में रहते होंगे, लेकिन बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो पर्वतीय इलाकों में नहीं रहते।
संभव है आप कभी पहाड़ों में गए हों या ना भी गए हों तो कभी ना कभी आपने फिल्मों में, टीवी में कहीं ना कहीं पर्वतीय क्षेत्रों के चित्र देखे होंगे। तो इन पर्वतों की कल्पना अपने माइंड में कीजिए। फिर भारत के मानचित्र में उत्तरी भाग पर इस कल्पना को बिठाने की कोशिश कीजिए। एक बार अपने माइंड में इसे अगर आप बिठा पाते हैं तो ये एक दीवार के रूप में, एक चाप की आकृति में हिमालय पर्वत अगर आपके दिमाग में बैठ जाएंगे तो आप इसे बहुत अच्छी तरह समझ पाएंगे। भारत की भू आकृति को समझने के लिए हिमालय पर्वत की स्थिति को समझना बहुत ज़रूरी है। हिमालय पर्वतमाला एक चाप के रूप में, एक धनुष के रूप में भारत की उत्तरी सीमा पर पूरी तरह से फैली हुई है। हिमालय का आप ये मैप देख सकते हैं जो अब हमारी स्क्रीन पर है। इसे आप अपने दिमाग में बिठाने की कोशिश कीजिए। एक मिनट के लिए आप सिर्फ इसे आंख बंद करके अगर आप इस मैप को देखते हैं और फिर आप इसे दिमाग में बिठा पाते हैं तो ये आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। कश्मीर से लेकर उत्तरी भाग में, कश्मीर से लेकर यहाँ उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, नेपाल। नेपाल हालांकि भारत का हिस्सा नहीं है, लेकिन प्राकृतिक सीमाएं और राजनीतिक सीमाएं एक दूसरे से अलग रहती नहीं हैं। हिमालय पर्वतमाला नेपाल, भूटान से फैलते हुए, अरुणाचल प्रदेश से होते हुए बिल्कुल हमारे देश की पूर्वी सीमा तक फैले हुए हैं। यहाँ आकर अरुणाचल प्रदेश के बाद ये एक तीखा मोड़ लेते हुए दक्षिण की ओर मुड़ जाते हैं। हिमालय पर्वतमाला लगभग 2400 किलोमीटर तक फैली हुई है। 2400 किलोमीटर इसकी लंबाई है और 400 किलोमीटर से लेकर 150 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। आप देख सकते हैं कि कश्मीर के क्षेत्र में इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, यहाँ पर ये लगभग 400 किलोमीटर चौड़े हैं और अरुणाचल प्रदेश के आसपास आकर ये केवल 150 किलोमीटर चौड़े रह जाते हैं। आप हिमालय पर्वत के कुछ एक चित्र भी देख सकते हैं। इन्हें देखकर आपके लिए इनकी कल्पना करना आसान हो जाएगा। ये पर्वत श्रृंखलाएं कई तरह की हैं। ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं, बर्फ से ढके हुए पर्वत, तेज नदियों से भरे हुए पर्वत श्रेणियां, इनकी गहरी घाटियां हैं, इनसे अनेक पर्वत से निकलने वाली नदियां हैं जो देश की सदा नीरा नदियां हैं, पूरे देश को जल उपलब्ध कराने वाली नदियां इस इलाके में बहती हैं। कई इलाकों में बहुत संकरी घाटियां हैं जो नीचे आकर चौड़ी होती चली जाती हैं। हम आगे चलकर हिमालय की विभिन्न श्रेणियों के बारे में बात करेंगे।
तो हिमालय पर्वतमाला को हम जब बात करते हैं तो इसे मुख्य रूप से हम तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। हिमालय की श्रृंखलाएं जो हैं वो समानांतर श्रृंखलाओं के रूप में फैली हुई हैं। असल में जब हिमालय का निर्माण हो रहा था तो ये एक लंबे काल में चट्टानों के टेथिस सागर में जमे हुए अवसादों के संपीड़ित होने की वजह से इसका निर्माण हुआ और ये प्रक्रिया बहुत लंबे समय तक चलती रही। एक के बाद एक दबाव पड़ता रहा और लगातार कई परतें एक साथ जुड़ती रहीं। हिमालय युवा वलित पर्वत है। वलन की प्रक्रिया यानी फोल्ड्स बनने की प्रक्रिया लगातार चलती रही। इसके परिणाम स्वरूप हिमालय की कई श्रृंखलाओं का निर्माण हुआ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कई पैरेलल पर्वत श्रृंखलाएं आपको देखने को मिलती हैं। तो हिमालय को हम मोटे तौर पर तीन वर्गों में विभाजित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हिमालय की पहली और सबसे बड़ी पर्वत श्रेणी की, जिसे हम कहेंगे हिमाद्री या महान हिमालय, ग्रेट हिमालयाज या हिमाद्री। ये हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। इसमें ज़्यादातर पहाड़ ऐसे हैं जो बर्फ से ढके रहते हैं, साल भर बर्फ से ढके रहने वाले पहाड़ हैं इसमें। इसके पर्वत जो हैं, इसकी औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है। दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणियां और सबसे ऊंची पर्वत चोटियां इसी में पाई जाती हैं। असल में अगर आप दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटियों की लिस्ट निकालेंगे तो आप पाएंगे कि 10 में से 6 पर्वत श्रेणियां या पर्वत चोटियां तो इसी में पाई जाती हैं। आप इसकी एक लिस्ट यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। सबसे ऊंची पर्वत चोटी है माउंट एवरेस्ट, जो कि नेपाल में है। इसके बाद कंचनजंगा, जो भारत में ही है, सिक्किम राज्य में। इसके अलावा मकालू, धौलागिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, कामेट, नामचा बरवा, गुरला मनाटा, ये सब पर्वत चोटियां दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटियों में से हैं। ये जो हमारी पर्वत श्रृंखला है, ये सबसे ज़्यादा लंबी कॉन्टिन्यूअस पर्वत श्रृंखला है। इसके अंदर कई महत्वपूर्ण पर्वत श्रेणियां हैं। इसकी सबसे महत्वपूर्ण श्रेणी है कराकोरम श्रेणी। इसके अलावा लद्दाख श्रेणी, जास्कर श्रेणी, कई महत्वपूर्ण श्रेणियां मिलाकर बनती है ये हिमाद्री वाला हिस्सा। इसके दक्षिण में है दूसरा महत्वपूर्ण हिस्सा, जिसे कहा जाता है हिमाचल हिमालय या लघु हिमालय भी कहा जाता है, लेसर हिमालयाज।
इसके अंतर्गत भी कई महत्वपूर्ण श्रेणियां हैं। एक्चुअली आप अगर कभी भी पहाड़ों में गए हैं, हिल स्टेशंस में गए हैं और हिल स्टेशन के बारे में सोचते हैं तो आपको ज़्यादातर यही हिमालय आपने विजिट किया होगा। ये वो इलाका है जहाँ पर हमारे सारे हिल स्टेशंस हैं। ये मध्य हिमालय का भाग है। यहाँ पर आपको जितने भी आपके हिल स्टेशन हैं जैसे कुल्लू मनाली, नैनीताल, शिमला, ये सब इसी भाग में है। इसकी औसत ऊंचाई सैंतीस सौ मीटर से लगभग पैंतालीस सौ मीटर तक है। ये संपीड़ित अवसादों से बना है। जहां हम पहले हिमाद्री की बात कर रहे थे उसका कोर ग्रेनाइट का बना हुआ था, ये संपीड़ित अवसादों से बना है। इसमें ज़्यादा कठोर शैल हैं और यहाँ पर इसकी चौड़ाई लगभग 50 किलोमीटर है। इसकी सबसे महत्वपूर्ण श्रेणी है पीर पंजाल। इसके अलावा यहाँ पर महाभारत, धौलाधर श्रेणी और कई महत्वपूर्ण श्रेणियां मिलाकर ये पूरी पर्वत श्रृंखला बन जाती है। ये श्रृंखला भी नेपाल के काफ़ी बड़े हिस्से तक पहुंचती है। इसके अलावा हमारी तीसरी सबसे महत्वपूर्ण श्रेणी है शिवालिक श्रेणी, जो हिमालय के सबसे बाहरी हिस्से पर फैली है। असल में ये वो पहाड़ियां हैं जिनकी ऊंचाई सबसे कम है। आप ये जो स्क्रीन पर हरी भरी पहाड़ियां देख रहे हैं ये शिवालिक श्रेणी का ही हिस्सा है। शिवालिक श्रेणी के अंतर्गत आपके कम ऊंचाई वाली पहाड़ियां आती हैं। यहाँ औसत ऊंचाई लगभग 900 मीटर से 1100 मीटर तक है। ये श्रेणी 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर चौड़ी है और इसमें इस श्रृंखला के इसमें ज़्यादातर असंगठित अवसाद बने हुए हैं। असंगठित अवसादों से बनी हुई है ये श्रेणी। ये हिमालय की सबसे बाहरी हिस्से का निर्माण करती है। इसके अंतर्गत भी जो ज़्यादातर शैल हैं वो घने अवसादों से ढके हुए हैं। तो हमारी ये तीन समानांतर फैली हुई पर्वत श्रेणियां जो हैं हिमालय पर्वत की श्रृंखलाओं का निर्माण करती हैं। अब ये हमारा एक बड़ा महत्वपूर्ण वर्गीकरण है, लेकिन हिमालय पर्वत का वर्गीकरण कई तरीके से किया गया है। हिमालय पर्वत तो लंबे समय से वैज्ञानिकों द्वारा अध्ययन किए जाते रहे हैं। परंपरागत तौर पर एक और वर्गीकरण हिमालय पर्वत का भी किया जाता रहा है जो नदियों के आधार पर है। हिमालय से निकलने वाली नदियों के आधार पर हिमालय को पूर्व से लेकर पश्चिम तक चार अलग वर्गों में भी बांटा गया है। अब ये चार वर्गों में नदियों के आधार पर जो वर्गीकरण किया गया है, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। ये जो वर्गीकरण है ये परंपरागत नामों पर आधारित है। लंबे समय से कई नाम ऐसे चलते रहे जिनको लोकल या स्थानीय नामों के लिए जिनका इस्तेमाल किया जाता रहा। कुछ एक नाम ऐसे हैं जो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग हैं, यानी नदियों के आधार पर सिंधु नदी से लेकर सतलुज नदी तक के क्षेत्र को, कश्मीर से लेकर उत्तराखंड के इस क्षेत्र को पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है। अब इसके स्थानीय नाम अलग भी हो सकते हैं, कहीं-कहीं पर इसी को कश्मीर हिमालय या हिमाचल हिमालय भी कहा जाता है। फिर दूसरा एक क्षेत्र है जिसमें सतलुज से लेकर काली नदी के बीच के क्षेत्र को कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है।
जी।
अब यहाँ पर भी कहीं-कहीं पर स्थानीय नाम है, जैसे बीच के कुछ हिस्से को गढ़वाल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। नेपाल हिमालय के नाम से जाने जाने वाला अगला क्षेत्र है जो काली नदी से लेकर तीस्ता नदी तक फैला हुआ है। आप इसके बीच में देख सकते हैं कि हमारा उत्तराखंड राज्य आ जाता है या बीच के कुछ क्षेत्र में नेपाल का एक बड़ा क्षेत्र आ जाता है। नेपाल जो है हालांकि हमारा पड़ोसी देश है, मैं पहले भी ऐसा कह चुकी हूँ कि प्राकृतिक सीमाएं और राजनीतिक सीमाएं मैच नहीं भी करती हैं, पर प्रकृति जो है वो राजनीतिक सीमाओं को तो मानती नहीं है, इसलिए ये अलग-अलग चलती हैं।
नहीं देखते जी।
तो काली नदी से लेकर तीस्ता नदी तक का क्षेत्र जो है वो नेपाल हिमालय कहलाता है। इसके अलावा एक आखिरी क्षेत्र इसका आ जाता है, वो है तीस्ता नदी से लेकर दिबांग तक, यानी तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के अंत तक आ जाता है, जिसे असम हिमालय कहा जाता है।
जी।
ये चार वर्ग खत्म होने के बाद हमारा हिमालय का क्षेत्र जो है एक मोड़ ले लेता है, जिसे हम पूर्वांचल हिमालय कहते हैं। पूर्वांचल हिमालय के अंतर्गत हमारे हिमालय का वो भाग आता है जिसमें हमारी पूर्वांचल हिमालय की पहाड़ियों का क्षेत्र आता है। हिमालय यहाँ पर आकर एक तीखा मोड़ दक्षिण की ओर ले लेता है। यहाँ हमारी कम ऊंचाई वाली पहाड़ियाँ हैं। ये वो क्षेत्र है जो घनी वर्षा प्राप्त करने वाला क्षेत्र है, घने जंगलों से ढका हुआ क्षेत्र है और यहाँ पर ये हमारे म्यांमार की सीमा के साथ लगता हुआ वो क्षेत्र है जहाँ पर हमारे वो राज्य पड़ते हैं जिन्हें हम हमारे सात बहनें राज्य कहते हैं, यानी असम के साथ लगने वाले हमारे राज्य अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, इन राज्यों में फैला हुआ हमारा हिमालय का क्षेत्र। इसके अंतर्गत हमारी पटकाई पहाड़ियाँ, नागा, मीजो पहाड़ियाँ, ये वाला क्षेत्र आता है। इस क्षेत्र में पहाड़ियों की ऊंचाई तो कम है, लेकिन यहाँ विविधता काफ़ी देखने को मिलती है। तो हम इस क्षेत्र के बारे में हम अलग से अध्ययन करते हैं और हम इसे पूर्वांचल का क्षेत्र कहते हैं।
जी।
हिमालय का ये एक अलग भाग है।
हम्म।
मैम अ, जैसे कि आपने बताया कि हमने इसे छह भागों में बांटा है और हम जो अगला भाग है अ, जो कि है उत्तरी मैदान अ, वो हम अगले सेशन में उसकी बातचीत करेंगे। हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, लेकिन जाने से पहले एक आखिरी सवाल मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी। हिमालय जो है उसे भारत का वरदान कहा जाता है, क्यों कहा जाता है ऐसा?
हिमालय को भारत का वरदान कहने का बहुत बड़ा रीज़न है।
हम्म।
वैसे तो ये कहना एक अलग ही बात है कि हिमालय नहीं होता तो क्या होता, लेकिन ये सोचना भी भूगोलवेत्ताओं को या भूगर्भीय वैज्ञानिकों को समझना ज़रूरी है कि अगर हिमालय नहीं होता तो भारत की स्थिति बिल्कुल अलग होती।
हम्म। हम्म।
हिमालय उत्तर से आने वाली तेज़ पवनों को भारत तक पहुंचने नहीं देता और मॉनसून की प्रक्रिया में हिमालय का बड़ा महत्वपूर्ण रोल है।
हम्म।
हिमालय पर्वत ने मॉनसून की पवनों को एक निश्चित दिशा दे रखी है। हमें ये जो इससे मिलने वाले लाभ हैं, हमारे यहाँ पूरा मॉनसून का सर्कुलेशन और सिस्टम जब हम समझते हैं तो हम उसमें हिमालय का बड़ा महत्वपूर्ण रोल देखते हैं।
हम्म।
भारत की भारी जनसंख्या को जो सदा नीरा नदियों का लाभ मिल रहा है, हिमालय से इतनी सारी सदा नीरा नदियाँ निकल रही हैं। आज हमें गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु और उनकी इतनी सारी सहायक नदियों से जो पानी सदा लगातार मिलता रहता है, इन नदियों से जो हमें लाभ मिल रहा है, सिंचाई का, पीने के पानी का, घरेलू उपयोग का, औद्योगिक लाभ, ये सब चीज़ें हमें हिमालय से मिलने वाली नदियों से ही मिल रही हैं।
बिल्कुल।
साल भर इन पर पड़ी हुई बर्फ़ से जो नदियाँ निकल रही हैं, यही हैं जो हमारे उत्तर भारत की भारी जनसंख्या का भरण पोषण कर रही हैं।
हम्म।
तो हिमालय से तो हमें बहुत सारे लाभ हैं। इतने लंबे समय तक पड़ोसी देशों से हमें इतनी सुरक्षा देता रहा है, इतनी अविजित सीमा बनाकर दी है हमें हिमालय पर्वतमाला ने।
हम्म।
हालांकि आजकल के समय में अ, अगर सामरिक दृष्टि से देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी सीमा नहीं है।
हम्म।
वॉर की दृष्टि से देखा जाए ये एक सुरक्षा उतनी बड़ी सुरक्षा नहीं देता, लेकिन फिर भी हिमालय बहुत लंबे समय तक हमें हमारे दुश्मनों से बहुत बड़ी सुरक्षा देता रहा है और आज भी ये प्रहरी बनकर हमारे लिए खड़ा है।
हम्म। हम्म। जी।
इतना बड़ा हमारा गंगा का मैदान, उपजाऊ मैदान जो बना हुआ है, ये सब हिमालय की ही देन है। तो हिमालय तो भारत के लिए बहुत बड़ा वरदान है।
बिल्कुल।
ये तो हमें मानना ही पड़ेगा कि इस देश को बहुत बड़ी सुरक्षा हिमालय पर्वत देता रहा है।
जी, तो इस वरदान की हम सभी को कदर करनी चाहिए और हमें उसे ठीक-ठाक रखना चाहिए, अपने हिमालय को संभाल के रखना चाहिए।
बिल्कुल।
और ये तो मैम जो बाहर से लोग आते हैं दूसरे देशों से, उनके लिए भी बहुत अच्छा है, घूमने आते हैं और हिमालय देखने आते हैं।
बिल्कुल, पर्यटकों और सैलानियों के लिए तो हिमालय हमेशा से ही।
बिल्कुल। जी, तो धन्यवाद मैम आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और हिमालय पर्वत श्रृंखला के बारे में हमें इतना कुछ बताने के लिए। फिर से मुलाकात होगी आपकी, आपसे दोबारा अगले सेशन में और जिसमें हम इसी विषय को आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद मैम।
धन्यवाद, Thank you.
धन्यवाद सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। कहीं मत जाइएगा, यहीं रहिएगा। हम एक और अपना खास कार्यक्रम लेकर हाजिर होने वाले हैं, वेबिनार ऑन आईसीटी टूल। क्या होगा विषय आपको थोड़ी देर में पता चलेगा। देखते रहिए PMeVIDYA चैनल्स। नमस्कार।